नमस्कार, मैं Rana Yashwant इंडिया न्यूज़ पर आपका स्वागत करता हूं। दिल्ली की Aam Aadmi Party इन दिनों मुश्किलों में है। पार्टी के जो 20 विधायक हैं उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है, यूँ कहूँ कि अयोग्य घोषित कर दिया गया है। मामला दिल्ली हाई कोर्ट में है और मेरे साथ दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी हैं। आपका इंडिया न्यूज़ पर बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया।
पार्टी को लगता है कि अपने विधायकों को संसदीय सचिव बना करके उसने एक गलत फैसला किया था?
नहीं, मुझे राणा जी इसमें कहीं कुछ गलती दिखाई नहीं देती और मैं आपको कहूँ कि Aam Aadmi Party इम्पोर्टेंट है ही नहीं, इम्पोर्टेंट दिल्ली के लोग हैं। दिल्ली के लोगों की चुनी हुई सरकार काम कर रही है, दिल्ली के लोगों की चुनी हुई पार्टी काम कर रही है और दिल्ली के लोगों के चुने हुए 20 विधायकों को एक पार्टी अचानक अपने पॉलिटिकल उद्देश्यों को पूरा करने के लिए कुचक्र रचती है, षड्यंत्र करती है और अचानक उनके सारे काम रोकने की कोशिश करती है। तो ये बहुत गहरी मतलब राजनीतिक षड्यंत्र है ये दिल्ली के, और ये दिल्ली के लोगों के खिलाफ है।
नहीं, लेकिन मैं आपको इसलिए रोकूं मैं इसलिए रोकना चाहता हूं कि सिर्फ दिल्ली की जनता ने आपको एक बड़ा जनादेश दिया, लेकिन आपके खिलाफ फैसला चुनाव आयोग का है, जो एक इंस्टीट्यूशन है डेमोक्रेसी में।
बिल्कुल, हाँ, उसी इंस्टीट्यूशन का यूज,
राष्ट्रपति ने उस फैसले को मंजूरी दी है, इसलिए राष्ट्रपति की गरिमा का भी ख्याल हम लोगों को करना है।
उसी उसी इंस्टीट्यूशन का दुरुपयोग किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी द्वारा, उसी इंस्टीट्यूशन के जरिए ये काम कराया जा रहा है। और बहुत मैं क्लियर कट, मैं बहुत उसके साथ कह रहा हूँ क्योंकि ये लोग कौन थे, आपको इसलिए इसको समझने के लिए देखना पड़ेगा ये लोग कौन हैं। ये लोग वो हैं जो जो 20 विधायक हैं जिनकी बात हो रही है। ये लोग क्या कर रहे थे संसदीय सचिव बन के? ये लोग कर रहे थे कि ये स्कूलों में जाते थे, वहाँ जाके पेरेंट्स से मिले, बच्चों से मिले, टीचर्स से मिले, फिर बताते थे जी, पब्लिक इंटरेक्शन करते थे, दवाइयों में, दवाइयों की लाइन में लगे मरीजों से मिलते थे, डॉक्टरों से मिलते थे, बताते थे हॉस्पिटल में क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या है। ये पब्लिक इंटरेक्शन का काम जनता, और इनको इस काम के लिए कोई पैसा नहीं मिल रहा था। इनका अपॉइंटमेंट जब हुआ उसमें हमने क्लियर लिखा हुआ है, ये मैं आपके सामने अपॉइंटमेंट लेटर आपको पढ़ के सुना रहा हूँ जो नोटिफिकेशन है। The parliamentary secretaries will not be eligible for any remuneration और any perks of any kind from the government. सरकार से इनको ना कोई मानदेय मिलेगा, ना कोई भत्ता मिलेगा, ना तनख्वाह मिलेगी, इनके अपॉइंटमेंट लेटर में लिखा हुआ है, तो जो नोटिफिकेशन है। तो फिर ऐसे में इनको, इनकी क्या गलती है,
मनीष जी, मैं आपको यहाँ एक मिनट रोकूंगा। दो सवाल आपने अभी उठाए हैं। एक तो आपने कहा कि चुनाव आयोग जो मौजूदा सरकार है या बीजेपी जो पार्टी है उसके इशारे पर काम करता है, उसके फैसले जो हैं वो चुनाव आयोग के फैसले नहीं हैं, बल्कि वो बीजेपी या केंद्र सरकार के फैसले हैं। मोटे तौर पर आपने ये यही कहा है।
उसकी वजह है। मैं मैं हाँ हाँ हाँ
मेरा दूसरा सवाल है, जो आपने नोटिफिकेशन अभी मेरे सामने रखा है जिसमें आप कहते हैं कि पर्क्स और बाकी सहूलियतें इन लोगों को नहीं दी जाएंगी, सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो जया बच्चन के सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ने दिया था उसको मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ।
मुझे पता है उसमें मैं हाँ
सुप्रीम कोर्ट ने जया बच्चन की दलील नहीं मानी और उसने कहा कि लाभ के पद पर रहते हुए कोई सुविधा ली गई या नहीं, इससे कोई मतलब नहीं है, बल्कि फ़र्क इस बात से पड़ता है कि वह लाभ का पद है या नहीं।
ठीक बात है, बिल्कुल। इसमें हमें समझना पड़ेगा कि जया बच्चन जी के केस में जो उनका नोटिफिकेशन था उसमें लिखा हुआ था कि उनको साढ़े तीन हज़ार रुपये का मानदेय मिलेगा।
वहाँ पैसा था। यहाँ लिखा हुआ है कि इनको parliamentary secretaries will not be eligible for any remuneration और any perks of the kind. चुनाव आयोग अगर इतना ही निष्पक्ष है और इतना ही बेताब है तो हरियाणा का क्या हुआ? चार एमएलएज को आज बर्खास्त कर दे हमारे दिल्ली की तरह से, सरकार गिर जाएगी हरियाणा की, छत्तीसगढ़ की सरकार गिर जाएगी अगर चुनाव आयोग इतनी बहादुरी वहां दिखा दे तो। पर चुनाव आयोग में इतनी बहादुरी है तो करके दिखाए उनके ग्यारह विधायकों को सस्पेंड। एक सौ सोलह विधायक मध्य प्रदेश के हैं, क्यों नहीं करता उनके खिलाफ कार्रवाई? नौ विधायक, ग्यारह विधायक छत्तीसगढ़ के हैं, तुरंत एक मिनट में सरकार गिर जाएगी। हमारी तो सरकार भी नहीं गिर रही।
एक सवाल मेरा है, मैंने यह मान लिया कि अलग-अलग राज्यों में इसी तरह के फैसले हुए हैं और उन राज्यों में इस तरह की कोई कार्रवाई नहीं हुई। ठीक, ठीक, ठीक।
और सब चुनाव आयोग के पास लंबित भी पड़े हैं।
Aam Aadmi Party इस देश में एक अलग तरह की राजनीति करने के लिए आई, विकल्प की राजनीति, साफ सुथरी राजनीति, ईमानदार की राजनीति। आपको लगता है कि बाकी राज्यों में अगर फैसले गलत रहे हैं और उन गलत फैसलों पर चादर डाल दी गई तो आपके फैसले को भी उस तरीके से देखा जाना चाहिए? तो आपका फैसला गलत था?
नहीं नहीं, हमारा फैसला है कि संसदीय सचिव होंगे और उनको कोई तनख्वाह नहीं मिलेगी, कोई वेतन नहीं मिलेगा। हमारे नोटिफिकेशन में है। उनके नोटिफिकेशन में लिखा होता है संसदीय सचिव होंगे, उनका राज्य मंत्री का दर्जा होगा, उनको लाखों रुपए की तनख्वाह मिलेगी, उनको गाड़ी मिलेगी लाल बत्ती वाली, उनको घर मिलेगा, उनको ये सुविधाएं मिलेंगी।
मैं फिर से उस बुनियादी सवाल पे आता हूँ। आपने कहा कि जया बच्चन को पैसे दिए गए थे, आपने कहा कि बाकी राज्यों में यह तय किया गया था संसदीय सचिव हैं, ठीक है, बाकी राज्यों में संसदीय सचिव बना, बनाते समय यह जिक्र कर दिया गया कि राज्य मंत्री का दर्जा इनका होगा।
पैसे उसमें लिखे हुए थे कि उनको अब कोर्ट, हाँ हम्म,
मैं संवैधानिक प्रावधान के आधार पर आपकी बात को समझने की कोशिश करता हूँ। संविधान यह कहता है कि संसदीय सचिव का जो ओहदा होता है वो राज्य मंत्री के ओहदे के बराबर होता है। आपने लोगों को राज्य मंत्री बनाया, संसदीय सचिव अमूमन ये माना जाता है, अमूमन ये माना, मैं
संविधान में ऐसा कहीं नहीं है। नहीं नहीं, सॉरी, मैं आपको ये ये परंपराएं हैं जो अलग अलग राज्यों ने शुरू की हैं।
मैंने आपके जवाब के साथ कुछ अपने सवाल रख रहा हूँ।
हम्म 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 जी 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 जी।
पहला ये है कि यह माना जाता है कि संसदीय सचिव का ओहदा राज्य मंत्री का होता है। दूसरा कि आपने उन संसदीय सचिवों के लिए सरकारी पैसे का इस्तेमाल किया। आपने विधानसभा के भीतर लगभग पौने बारह लाख रुपए उनके कुर्सी, टेबल, कमरों के रेनोवेशन पर खर्च किए। आपने पौने चार लाख रुपए सेक्रेटेरिएट में उनके कमरों, टेबल, कुर्सी पर खर्च किए। तो यह जो पैसा है वो सरकारी ख़जाने से आया, उन लोगों के ऊपर खर्च हुआ। तो कहीं ना कहीं आपने उस तरह की सहूलियत उनको देनी चाहिए जिस तरह की सहूलियत राज्य मंत्री को दी जाती है। तो आपकी नीयत तो उनको राज्य मंत्री का ओहदा देने, उनकी हैसियत देने और सहूलियत देने में थी ना।
देखिए, अब मैं जवाब देता हूँ। पहली बात तो जहाँ राज्य मंत्री का दर्जा दिया जाता है वहाँ सरकारें लिखती हैं। हमारे इस नोटिफिकेशन में कहीं नहीं लिखा कि राज्य मंत्री होगा। एक मिनट, हाँ एक मिनट, नहीं आप, हाँ हाँ मैं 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 इसीलिए नैतिक,
मैं फिर से आता हूँ, नैतिकता का प्रश्न है ये, ये सिर्फ नैतिक का प्रश्न है। अगर आप कानून और संविधान के आधार पर भी इस बात को काटने की कोशिश करते हैं कि बाकी जगहों पर लिखा जाता है, मैंने नहीं लिखा, तो फिर मैं आता हूं कि ये नैतिकता का प्रश्न है।
मैं मैं आपको, हाँ इसीलिए क्योंकि वहाँ इंटेंशन होती है। नहीं नहीं, नैतिकता का है ही नहीं।
पैसे खर्च हुए,
नहीं नहीं, एक मिनट आ रहा हूँ मैं। आपके एक एक आपके तीन तर्क हैं, मैंने सवाल में गिन लिए। पहला तर्क है आपका कि राज्य मंत्री, राज्य मंत्री किसी विधायक को कहीं आप अपॉइंट करते हो तो राज्य मंत्री का दर्जा अगर दिया जाता है तो किसी नोटिफिकेशन के जरिए हो सकता है वो। उसको कोई भी कमेटी में डाल देना, किसी कमेटी के प्रमुख बना देना, उससे वो राज्य मंत्री नहीं बन जाता है। उस कमेटी के उस पद को आपको राज्य मंत्री के बराबर घोषित करना पड़ता है। तो ये हमने नहीं किया ऐसा कुछ, तो अपने विधायकों को राज्य मंत्री बनाने की हमारी इसलिए कोई मंशा नहीं थी, पहली बात। ये अपने आप में हम तो लिख सकते थे उनका इक्विवेलेंट स्टेटस होगा मंत्री के, राज्य मंत्री के बराबर। यहाँ और भी पद हैं दिल्ली सरकार में, हमने भी पद क्रिएट किए हैं, उनमें भी लिखा हुआ है, इसमें नहीं लिखा, हमारी कोई मंशा नहीं थी, पहली बात। दूसरी बात आपने जिक्र किया उनके कमरे की पुताई पे खर्चे का। अब आप ये बताइए कि एक विधायक पूरे दिन अपने पैसे से बिना तनख्वाह के, बिना किसी मानदेय के चालीस स्कूलों में घूम के आया, वो मंत्री से आके मिलेगा, वो जिस कमरे में बैठेगा वो सरकार का कमरा है, वो वो बैठे या कोई और बैठे, कोई अफसर बैठे, कोई और एडवाइज़र बैठे, उस कमरे की पुताई पे अगर चार लाख रुपए खर्च हुए उन कमरों की पुताई पे, तो ये कौन सा अपराध है?
अगर यह सब कुछ ठीक था, यह गैर कानूनी नहीं था, नैतिकता का तकाजा मैं यहाँ नहीं महसूस कर रहा हूँ, ये कानून के दायरे में नहीं था, तो फिर आपकी सरकार ने स्पेशल एक्ट बना करके और इस पद को यानी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के पद को बाहर करने की कोशिश क्यों की?
हम अभी भी इसी इसी पे टिके हैं, हम अभी भी इसी पे टिके हैं।
आपने कानून बनाया, आपने राष्ट्रपति को भेजा, राष्ट्रपति ने रद्द किया, राष्ट्रपति ने रद्द किया,
हाँ, कानून बनाया, हाँ, राष्ट्रपति को भेजा, मैं इसीलिए बोल रहा हूँ, लेकिन हम अभी, हाँ, तो ये क्यों रद्द किया गया जबकि बाकी राज्यों में भी हुए?
आपने क्यों बनाया?
हमने इसलिए बनाया क्योंकि ताकि कोई कंट्रोवर्सी ना हो।
तो इसका मतलब कि कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश आप, आप
कंट्रोवर्सी कांग्रेस की तरफ से उठाई। जो अजय माकन साहब शीला दीक्षित के समय में खुद दिल्ली में पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी रह चुके हैं, वही अजय माकन साहब खड़े होकर कहते हैं कि नहीं साहब ये है, हमने कहा कानून बना देते हैं।
देश में चीज़ें जब सत्ता के दायरे में चल रही होती हैं तो उसके फैसले गलत हैं या सही, कभी-कभी वो संविधान में जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके ज़रिए तय होते हैं। आपने कानून बनाया कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को, हालांकि बाद में आपने बनाया कि इसको बाहर किया जाए, वो नहीं माना गया, राष्ट्रपति ने भी रद्द कर दिया। आपके विधायकों अयोग्यता ये चुनाव आयोग ने तय की, वो राष्ट्रपति को गया, राष्ट्रपति ने कहा कि चुनाव आयोग का फैसला सही है।
मैं वही तो पूछ रहा हूँ।
आप उसी समय हाई कोर्ट में गए, हाई कोर्ट ने आपकी दलील नहीं मानी, हाई कोर्ट में फिर आप हैं। तो यहाँ तीन तीन इंस्टीट्यूशंस हैं और एक देश का सबसे बड़ा ओहदा है जिसको आप राष्ट्रपति कहते हैं। तो चुनाव आयोग, राष्ट्रपति और दिल्ली हाई कोर्ट, तीनों जगहों पर अगर आपकी बात नहीं सुनी जाती है, आपके फैसले को गलत माना जाता है, तो फिर कहीं ना कहीं कुछ खामी तो है।
नहीं, ऐसा ऐसा कहाँ कह रहे हैं? हाँ देखिए, कोर्ट का जहाँ तक है, अभी तो कोर्ट में तो सुनवाई हुई नहीं है। कोर्ट में तो सिर्फ इतना उस दिन मसला गया था कि मीडिया में खबर चल रही है, ये चुनाव आयोग कोई ओपिनियन देने वाला है, उस पर हमने कहा साहब बिना हमको सुने कैसे ओपिनियन दे देगा, हमारी तो सुनवाई नहीं हुई, हम तो सुनवाई का इंतज़ार कर रहे हैं।
कोर्ट में चूंकि आपाधापी में आप पहुंचे थे कि एक बार कोर्ट देख ले के फैसला,
वहाँ चारों तरफ मीडिया में था, तो इसलिए हम एंटिसिपेशन में गए थे। एंटिसिपेशन में वहाँ से इलेक्शन कमीशन के वकील ने डार्क में रखा कोर्ट को, हालांकि उसको सब पता होगा मैं उम्मीद करता हूँ, पर उसने डार्क में रखा। उसने कहा जी मुझे पता नहीं है, दफ्तर बंद हो गया है, फलाना ढिकना। उसके बाद उसके अगले दिन जब तक कोर्ट बैठता तब तक उन्होंने सब वो कर दिया। जहाँ तक आपने कहा चुनाव आयोग के ऊपर और संसद राष्ट्रपति महोदय के ऊपर, राष्ट्रपति के ऊपर कोई सवाल नहीं है, पर राष्ट्रपति पद के पद के गलत इस्तेमाल पर सवाल है जो भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार ने किया है। और ये कोई मुझे लगता है इसको हम ज़बरदस्ती, एक मिनट, एक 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 मिनट, एक सुनते सुनते रहिए, एक मिनट, मैं अपनी बात पूरी कर लेता हूँ।
नहीं तो प्रणब मुखर्जी तो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रपति नहीं थे।
हमको इन चीज़ों को सैंक्टिटी बना के रखनी चाहिए और हमको इसको इशू को जनता के सामने रखना चाहिए। इस देश में सारी व्यवस्थाएं हैं, अरुणाचल प्रदेश भी इसी देश का हिस्सा है, उसकी विधानसभा को राष्ट्रपति कार्यालय, राष्ट्रपति पद का ही उपयोग करते हुए भंग कराया गया। वहाँ आवाज़ उठी कि नहीं उठी? उसी काम को ठीक किया कि नहीं किया सुप्रीम कोर्ट ने? माननीय सुप्रीम कोर्ट ने गलत किया था कि नहीं किया था? अरुणाचल, उत्तराखंड की विधानसभा को भी इसी सरकार ने कराया था। इसी सरकार के दो उदाहरण ऐसे हैं जब उन्होंने राष्ट्रपति पद के, जिन्होंने लास्ट में हमारे विधायकों के खिलाफ फैसला दिया, दोनों के सिग्नेचर हैं, उन्होंने लिख के दिया है, इसमें साइन किए हैं, इस पर the commission will initiate, sorry, the commission will intimate the next date of hearing to all concerned parties. Next date of hearing लगाई क्या?
लेकिन 9 अक्टूबर 2017 को चुनाव आयोग ने आपके विधायकों से सफाई मांगी।
इन्होंने हियरिंग दी क्या?
नहीं तो सफाई तो मांगी ना, आपने सफाई दी, आपने सफाई दी, आपके विधायकों ने अपनी तरफ से अपना पक्ष रखा।
इन्होंने हियरिंग दी? नहीं नहीं, कैसे कैसे? नहीं नहीं, कोई सफाई नहीं मांगी। नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सफाई नहीं मांगी, सफाई हियरिंग में मांगी जाती है। रिटर्न सबमिशन मांगे, रिटर्न सबमिशन तो बाद में होते हैं हियरिंग के।
जो नए हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं ओम प्रकाश रावत साहब, वो कह रहे हैं कि आप MLAs could have sought oral hearing before the election commission but they didn't. आप जा करके खड़ा होकर के अपना पक्ष चुनाव आयोग के सामने रख सकते थे, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया और आप कह रहे हैं कि नहीं हमें मौका नहीं मिला।
<laughs> कल को जज साहब कहें, जैसे कल आपको चैनल पे चलाओ, Aam Aadmi Party को चाहिए था हमारे चैनल पर आके इंटरव्यू देते। अरे भाई, आपकी खबर चलनी है, आपकी जिम्मेदारी है खबर देना, आप रिपोर्टर भेजोगे, आप आओगे, आपकी, मैं एक बहुत लेम एग्जांपल दे रहा हूँ। कल को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया किसी को कहने लगे कि भाई आपकी जिम्मेदारी थी आप आते, ऐसे थोड़ी, मतलब with due respect to election commission, election commission एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है। वो अगर दिल्ली के चुने हुए 20 विधायकों के खिलाफ इतना बड़ा फैसला लेने जा रहे हैं, दिल्ली की जनता के चुने हुए प्रतिनिधि, ये दिल्ली की जनता के फैसले पे तमाचा मारना है। उन्होंने पांच साल के लिए विधायक चुने थे।
तो आपने हियरिंग मांगी?
हाँ, हियरिंग, अरे हम क्यों मांगेंगे? आप कह रहे हो हम आपको ये लिख रहे हैं, हमको क्या पता कि अब ये हियरिंग नहीं देंगे।
नहीं, मनीष जी, अगर फर्ज कर लीजिए, मैं, मैं आपसे
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक नहीं नहीं, एक मिनट, सहमत नहीं हूं मैं इससे। The commission will Commission will intimate the next date of hearing. Intimate क्यों नहीं किया?
तो वही इंटीमेशन तो है, उसने ही उसने उसने आपसे क्लैरिफिकेशन मांगा।
हियरिंग दी, हियरिंग दी, हियरिंग दी, हियरिंग दी, हियरिंग दी।
आप क्लैरिफिकेशन की जगह पर यह कहते हैं कि आप मुझे आने का मौका दीजिए, मैं आपके सामने आकर के बात करना चाहता हूं, अपना पक्ष रखना चाहता हूं, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया।
चिट्ठी में क्लेरिफिकेशन दिए जाते हैं क्या? नहीं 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 नहीं, हियरिंग में चिट्ठी, चिट्ठी में
मनीष जी नहीं, मेरा सवाल वही है, अगर चुनाव आयोग ने आपसे ये कहा कि आप अपना पक्ष रखिए, क्लैरिफिकेशन दीजिए, सफाई दीजिए, तो क्या आपने जाकर के कहा कि सफाई में मैं चाहता हूं आपके सामने आकर के अपनी बात रखना, मैं लिख करके कुछ भी नहीं देना चाहता हूं?
राणा जी, कोर्ट की प्रोसीडिंग, कोर्ट जुडिशियल प्रोसीडिंग्स में हियरिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर है। आप किसी विक्टिम को, किसी मतलब किसी जिसके ऊपर आरोपी है, आरोपी को कहें आप चिट्ठी लिख के हमें जवाब दे दो, हियरिंग नहीं देंगे। पहले आप कहते हो हम आपको हियरिंग देंगे, तो गलत कौन है? Aam Aadmi Party.
फ़र्ज़ कर लीजिए कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक भी Aam Aadmi Party जो चाहती है कि अपने बीस विधायकों की संस्था बचा ले, नहीं बचा पाती है, तो आप चुनाव में जाएंगे, लाजमी है।
मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर चुनाव हुआ, और मैं आज आपको दावे के साथ कह रहा हूँ, दिल्ली की जनता के साथ जिस तरह का दुर्व्यवहार भारतीय जनता पार्टी कर रही है, भारतीय जनता पार्टी को ये जान लेना चाहिए कि अगर चुनाव में गई ना तो जूते मारेंगे लोग सड़क पे, दौड़ा दौड़ा के भगाएंगे कि तुम्हारी वजह से दोबारा चुनाव में जाना पड़ रहा है।
मेरा मेरा आखिरी सवाल ये है कि अगर इन बीस विधायकों को लेकर आपको चुनाव में उतरना पड़ा, माने इन बीस सीटों पर कितनी सीटें?
बीस की बीस पे ही खड़े हैं हम, चिंता मत करिए।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जो मुझसे बात कर रहे थे, दिल्ली के बीस विधायकों की सदस्यता रद्द हुई है, हाई कोर्ट के सामने मामला है, हाई कोर्ट के फैसले का सबको इंतज़ार है, लेकिन मनीष सिसोदिया का ये दावा है, भरोसा है कि वो अदालत में जीतेंगे और खुदा न खास्ता अगर लोगों के बीच जाना पड़ा तब भी बाजी उन्हीं के हाथ में रहेगी। इंडिया न्यूज़ पर खबरों का सिलसिला जारी है, देखते रहिए।